गेहूँ की खेती करने वाले किसानों के लिए खुशखबर सामने आई है। गेहूँ के भावों में तेजी का रुख बना हुआ है। हालाँकि इसी बीच गेहूँ के भावों में मामूली गिरावट भी देखी गई है। इसके बावजूद बाजार में गेहूँ के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य से ऊपर बने हुए हैं। वहीं कुछ मंडियों में गेहूँ के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल से ऊपर देखे गए। इससे किसानों को उम्मीद है कि इस बार पूरे साल गेहूँ के भावों में तेजी बनी रहेगी, जिससे उन्हें इसका बेहतर भाव मिल सकेगा। इसी उम्मीद में कई किसानों ने अपनी गेहूँ की फसल रोक रखी है ताकि आगे भाव बढ़ने पर उसे बचेंगे। बाजार एक्सपर्ट्स की माने तो उनका कहना है कि इस साल गेहूँ के भाव MSP से ऊपर बने रहेंगे। इधर किसान MSP पर गेहूँ न बेचकर खुले बाजार में गेहूँ बेचकर काफी अच्छा लाभ कमा रहे हैं। यही कारण है कि इस बार भी सरकार का न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP पर गेहूँ खरीदने का निर्धारित लक्ष्य पूरा नहीं हो पाएगा। केंद्र सरकार ने विपणन वर्ष 2024 से 25 में कुल 320 लाख टन गेहूँ MSP पर खरीदने का लक्ष्य निर्धारित किया है, जबकि अभी तक इससे आधा लक्ष्य भी पूरा नहीं हो पाया है। बता दें कि इस बार केंद्र सरकार ने गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल घोषित किया हुआ है। इस पर मध्य प्रदेश और राजस्थान सरकार किसानों को 125 रुपये प्रति क्विंटल का बोनस भी दे रही है। लेकिन इसके बावजूद भी किसान न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अपना गेहूँ बेचने को तैयार नहीं है। इसका मुख्य कारण किसानों को गेहूँ का बाजार भाव MSP से अधिक मिल रहा है। व्यापारी हाथों हाथ किसानों से गेहूँ खरीद रहे हैं। इस समय किसान को गेहूँ का बाजार भाव अच्छा मिल रहा है। केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्रालय के एगमार्कनेट पोर्टल के मुताबिक 2 मई को मध्य प्रदेश की इंदौर मंडी में गेहूँ का सबसे ज्यादा भाव देखा गया। यहाँ गेहूँ पाँच हजार नौ सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल के भाव से बिका। इसी प्रकार मध्य प्रदेश की भीकनगांव मंडी में गेहूँ का भाव पाँच हजार सात सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल, निवाड़ी मंडी में पाँच हजार दो सौ पचासी रुपये प्रति क्विंटल, अशोकनगर मंडी में गेहूँ का भाव चार हजार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल और सिरोंज मंडी में गेहूँ का भाव चार हजार एक सौ पैंतालीस रुपये प्रति क्विंटल रहा। अन्य राज्यों की बात करें तो पंजाब, हरियाणा, यूपी और महाराष्ट्र में गेहूँ के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य से बराबर या इससे ऊपर बने हुए हैं। देश की मंडियों गेहूँ के भाव अलग अलग चल रहे हैं। गेहूँ के भाव उसकी क्वालिटी को देखकर तय किया जाता है। यदि गेहूँ की क्वालिटी अच्छी है तो उसकी बेहतर कीमत मिलती है, जबकि क्वालिटी यदि कम है तो उसका दाम कम मिलता है। वहीं गेहूँ की किस्मों में शरबती गेहूँ का भाव साधारण भाव के मुकाबले दुगुना तिगुना होता है। ऐसे में क्वालिटी के हिसाब गेहूँ के भाव तय किए जाते हैं। यदि देश की प्रमुख मंडियों के औसत गेहूँ के भावों की बात करें तो commodity ऑनलाइन mandi bhav के मुताबिक वर्तमान बाजार दरों के अनुसार गेहूँ का औसत भाव दो हजार तीन अड़तीस रुपये प्रति क्विंटल है। वहीं गेहूं सबसे कम बाजार कीमत दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल है और गेहूं की सबसे उच्चतम बाजार कीमत दो हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल है। Bureau report Market Times TV. Bureau report Market Times TV.